29 जुलाई की तारीख सदन में नेता विपक्ष राहुल गांधी अपना भाषण दे रहे थे और भाषण के दौरान उन्होंने एक ऐसा मुद्दा उठाया जिसकी चर्चा अब हर तरफ हो रही है, जिस पर सवाल खड़े किए जा रहे हैं। राहुल गांधी ने स्पीकर Om Birla की तरफ संबोधित करते हुए कहा कि जो बेचारे मीडिया वाले पिंजरे में कैद है उनको आज़ाद करो, जिस पर स्पीकर ने टोका भी और कहा भी कि बेचारे मत बोलिए। तो आगे उन्होंने कंटिन्यू किया कि नॉन बेचारे मीडिया वालों को पिंजरे से आज़ाद कर दीजिए। फिर तस्वीरें आई, वीडियो आए कि राहुल गांधी मीडिया वालों से मिलने गए हैं जो लोग संसद कवर करते हैं। इस बीच कुछ लोग ये सवाल उठा रहे हैं, ये सवाल पूछ रहे हैं कि आखिर मीडिया वालों को रोका क्यों गया, क्यों वहां पर इस तरह से एक बैरिकेटिंग लगाकर या कांच के शीशे टाइप की दीवार बनाकर उनको वहां पर खड़ा किया गया।
नहीं नहीं, वो ऐसा कांच के शीशे बना के दीवार नहीं, वो जो एरिया आपको दिख रहा है वो मीडिया वालों को जो नई संसद बनने से के बाद वो मीडिया वालों के बैठने के लिए ही है। उसमें एसी लगी, उसमें पानी वानी का इंतजाम है, कुर्सी लगी हुई है। पिछली संसद में चार नंबर गेट के पास भी ऐसा हुआ करता था। लेकिन अब की जो नई सवाल ये नहीं है कि मीडिया वालों, राहुल गांधी ने क्या उठाया, सवाल उठाया। सवाल ये मीडिया वालों को रोका क्यों गया? मीडिया वाले संसद में अगर काम नहीं करेंगे, जिसको चौथा पिलर आप कह रहे हो, अगर उनको ही बात करने से रोक दिया जाएगा तो बड़ा सवाल तो ये है राहुल गांधी ने इस मुद्दे को क्यों उठाया। राहुल गांधी जिन्होंने नहीं सुना हो मैं उनको ये दिखा देता हूँ, ये वीडियो है, इधर Asad कैमरा करें तो ये सारे मीडिया वाले बैठे हुए हैं और ये एक ग्लास का,
सर मीडिया वाले हैं सर। बेचारे नहीं है वे, बेचारे शब्द मत बोलो उनके लिए। सर सर नॉन बेचारे मीडिया वाले हैं सर। नो बेचारे नहीं, नॉन बेचारे सर, नॉट बेचारे मीडिया वाले sir. Sir not not बेचारे मीडिया वालों ने कहा है सर कि प्लीज, उन्होंने मुझसे कहा है कि आपसे हाथ जोड़कर कहें कि उनको निकलने दें, क्योंकि वो बड़े डिस्टर्बेंस हैं। एक मिनट प्लीज।
अध्यक्ष महोदय।
तो ये हुआ था पार्लियामेंट में। ये राहुल गांधी ने मुद्दा उठाया। इससे पहले अखिलेश यादव भी जा कर के इसी जगह पर मुलाकात करके आए हैं, जो मीडिया वाले तमाम लोग थे। ये त, सबसे बड़ा सवाल ये कि तस्वीरें आना क्यों शुरू हुई? ऐसा तो अभी तक ऐसा तो अभी तक होता नहीं था कि मीडिया वालों को इस तरीके से रोका जाए। देखिए, पहले इससे पहले भी खबर आ चुकी थी, पहले आप देखे होंगे, दर्शक जानते होंगे, पहले मीडिया का माइक अंदर जाता था, अब आपको सिर्फ एएनआई एजेंसी का माइक दिखता है, बाकी चैनल्स का माइक नहीं दिखता है। तो कोविड के नाम पे पहले सरकार ने उस माइक को बंद कर दिया, वहाँ जाना अलाउ मना कर दिया गया कि नहीं नहीं भीड़ होती है, इससे ये होती है, और वैसे भी बहुत कम लोगों को पासेस दिए जाते हैं, पासेस ज़्यादा लोगों के पास बनते नहीं। अब ये होता है कि वो जो गैलरी थी जहाँ पे जो मकर द्वार है, जहाँ पे मीडिया पर्सन्स को अलाउ है कि वो पार्लियामेंटेरियन से, मिनिस्टर से या जो भी लोग निकलते हैं उनसे सवाल कर सकें। बाकी
जब वो अंदर जा रहे होते हैं या जब वो बाहर निकल रहे होते हैं वहां।
बाहर आ रहे होते हैं स्पीच के बाद।
आज सुबह क्या हुआ कि उन्हें एक बैरिकेड लगा के रोक दिया गया कि नहीं, आप इसके आगे नहीं जाएंगे। तो वजह पूछी गई, वजह वहाँ के जो अधिकारी, लोकसभा के अधिकारी, जो संसद के अधिकारी हैं, उन्होंने कहा नहीं नहीं कंप्लेन हुई है, नहीं जाएंगे इसके आगे। तो फिर उसके बाद सारे मीडिया वालों ने विपक्ष के नेताओं से शिकायत की, पक्ष के नेताओं से भी शिकायत की। विपक्ष के कुछ नेता, बड़े नेता राहुल गांधी, अखिलेश यादव मिलने गए और भी तमाम लोगों ने कहा कि हम ये मुद्दा उठाएंगे संसद के अंदर। तो अब सवाल ये है कि भाई आप रोक क्यों रहे हो? तो ये कहा गया कि कुछ सांसदों ने ये कहा कि मीडिया वाले ऐसे भागते हैं, स्टैम्पेड हो जाएगा। अब आप ये बताइए कि पहली बात, इतना बड़ा प्रेमाइसिस है और वो सांसद कौन लोग हैं, प्लीज उनका नाम भी आप सार्वजनिक करना चाहिए कि भाई किन सांसदों को ये शिकायत है कि भाई मीडिया वाले आपसे बात करने आ रहे हैं, आपसे बाइट ले रहे हैं, आपसे पक्ष ले रहे हैं, तो आपको दिक्कत है। तो ये तर्क देते हुए कहा कि नहीं तो उन्होंने शिकायत की इसलिए आपको रोका जा रहा है। तो एक पहली बात तो ये तर्क जो है लोगों को हजम नहीं हुआ, लोगों ने शिकायत की। फिर शाम का वक्त था, शाम के वक्त जो है Om Birla जो लोकसभा अध्यक्ष हैं वो पत्रकारों को मिला बुला करके बातचीत करते हैं, ये उसकी तस्वीरें भी आती हैं। इसको लेकर के Om Birla ने कहा था कि आप जो है पार्लियामेंट, राहुल गांधी से कहा कि आप नेता प्रतिपक्ष, आप मेरे केबिन में आ सकते हैं। फिर यहाँ पे बुला करके Om Birla जो स्पीकर हैं उन्होंने मुलाकात की, तमाम कई जाने पहचाने पत्रकार साथी बैठे हुए हैं इसमें। इन लोगों ने फिर शिकायत की कि भाई ऐसा ऐसा हो रहा है, तो फिर जा करके हटाया गया। लेकिन सवाल ये कि नियम लाया ही क्यों गया? अचानक से आप जो है जगते हो और बोलते हो नहीं इसके आगे नहीं जाओगे। कोई पार्लियामेंट के अंदर तो जा करके बाइट ले नहीं रहा है, कोई बिल्डिंग के अंदर नहीं जा करके बाइट लेता। जब वो बिल्डिंग के बाहर निकल आते हैं, मकर द्वार, उसके बाहर ही वो सवाल पूछते हैं। और ये परंपरा आज से नहीं सालों से है। जब टीवी नहीं था तब भी अखबार के लोग कवर करते थे, प्रिंट फोटोग्राफर कवर करते थे, तब से करते हैं। जब पार्लियामेंट, दो पिछली पार्लियामेंट थी, वहाँ पे भी एक गेट वो था कि यहाँ पे मीडिया वाले लोग रहेंगे। अब ये तो अब ये तो आज का सवाल है। एक सवाल मेरा और भी है कि भाई मीडिया, जब आपने कोविड के टाइम पे माइक बंद कर दिए थे कि अब माइक नहीं जाएंगे, अब क्यों नहीं जाते माइक? अब तो कोविड खत्म हो गया, अब क्या दिक्कत है? अब आपने सिर्फ एजेंसी, अब आप देखेंगे तो मीडिया वाले जो है वो फ़ोन से ऐसे मोबाइल लेकर के कई, इसीलिए लो क्वालिटी की बाइट्स आती हैं कि फ्रेंड का, हाँ मतलब अब तो हो गया, कोविड खत्म हो गया, तो आपको पहले तो उस आदेश को वापस लेना चाहिए कि भाई अब माइक अलाउड है, उसको आप अलाउड नहीं कर रहे हो, बल्कि आप रोक दे रहे हो कि आप यहीं तक जा सकते हो।
या फ्रंट कैमरा से शूट होते हैं या फिर
और अगर विपक्ष इतना मजबूती से ये बात सवाल नहीं उठाता तो, या विपक्ष अब की आज की स्थिति में इतना मजबूत नहीं हुआ होता, तो फिर वो आदेश जैसे भी माइक रोकने वाला माइक बंद कर दिया आपने, आज तक नहीं जा पाया है, तो ये क्या वापस होता? बैकफुट पे आती आते ये जो अध्यक्ष या जिनके यहाँ से भी ये आदेश आया है। तो इस पे, इसको लेकर के हमारी साथी Aishwarya Paliwal India Today group की है, उन्होंने पार्लियामेंट से वीडियो बनाकर हमें भेजा है कि उन्होंने बताया एक्चुअल में क्या हुआ था सुबह से लेकर के शाम तक का जो पूरा घटनाक्रम था। इस वीडियो में हम उसको भी अब आगे एम्बेड कर देंगे।
नमस्कार, मेरा नाम है ऐश्वर्या पालीवाल। मैं आपको आज संसद की एक कहानी सुनाने जा रही हूँ। संसद के अंदर सुबह एक घमासान युद्ध छिड़ गया पत्रकारों के बीच और संसद के अंदर जो एमपीज हैं उनके बीच और लोकसभा का जो हाउस है, जो स्पीकर हाउस है, उनके बीच। उसका कारण ये था कि आज सुबह जब हम लोग यहाँ पे आए तो हमें कहा गया कि ये जो कमरा मीडिया के लिए बनाया गया है, आपको इसी में कन्फाइन रहना है। ऐसा बिल्कुल भी नहीं होता था पहले। पहले लोग आगे तक जाते थे और मकर द्वार, क्योंकि वो द्वार है जहाँ से एमपीज निकल के आते हैं, होम मिनिस्टर अमित शाह भी उसी वाले गेट से निकल के आते हैं। हम लोग वहाँ खड़े रह सकते थे, एमपीज से बातचीत कर सकते थे और एमपीज से बाइट ले सकते थे। लेकिन सुबह सुबह जब यहाँ पत्रकार पहुंचे, लगभग साढ़े नौ बजे के आसपास उनको कहा गया कि ये जो बैरिकेड यहाँ आपको नजर आ रहे हैं, इन बैरिकेड्स को आप क्रॉस नहीं कर सकते हैं। यहाँ से मकर द्वार की जो दूरी है वो मुश्किल से 100 मीटर की है, लेकिन इस 100 मीटर की दूरी को पूरा करने के लिए आज पत्रकारों को लड़ाई लड़नी पड़ी। विपक्ष के कई सारे नेता, चाहे राहुल गांधी हो, चाहे अखिलेश यादव हो, चाहे कार्ति चिदम्बरम हो, या फिर अगर हम बात करें प्रियंका चतुर्वेदी की, वो सभी लोग यहाँ पे उस मीडिया के लिए जो बना है वहां तक चल के आए। मीडिया कर्मियों से उन्होंने बात करी, उन्होंने पूछा कि एग्जैक्टली दिक्कत क्या है, और संसद के अंदर आज इस बात को राहुल गांधी ने उठाया। उन्होंने स्पीकर Om Birla के सामने कहा कि किस तरीके से पत्रकारों को एक पिंजरे में कैद कर दिया गया है। तो ये जो डिस्टेंस है ये बहुत ज्यादा नहीं है, मुश्किल से 100 मीटर का है, लेकिन पत्रकारों को आज एक लड़ाई सी लगनी पड़ी। ये कहा जा रहा था कि पत्रकार एक झुंड सा बना लेते हैं और स्टैम्पीड सी सिचुएशन हो जाती है। मैं जो रास्ता चल के कवर कर रही हूँ वो वही रास्ता है जहाँ पे सुबह कहा गया था कि अगर किसी एमपी को आपसे बात करनी है तो आप मकर द्वार पे क्राउडिंग ना, ना करें और किसी भी एमपी को बोलिए कि वो खुद चल के मकर द्वार से जो है वो आपके पास तक आ जाए। देखिए ये प्रैक्टिकली पॉसिबल नहीं है, क्योंकि यहाँ ये जो गाड़ियां आपको नजर आ रही हैं ये सारी गाड़ियां एमपीज की होती हैं, मंत्रियों की होती हैं। इन गाड़ियों में बैठ के सारे एमपीज और मंत्री जो हैं वो यहाँ से निकल जाते हैं। तो ये एक ड्राइववे ऑफ सॉर्ट्स है। तो अगर किसी को किसी से बात करनी हो तो मकर द्वार के बाहर उससे अच्छा इलाका नहीं हो सकता। और जब से हिंदुस्तान की संसद बनी है, पुरानी वाली बिल्डिंग इस तरफ है, नई वाली बिल्डिंग इस तरफ है, हर हर संसद की जो बिल्डिंग है उसके अंदर डेजिग्नेटेड स्पॉट्स होते थे और हमारा भी जो स्पॉट है वो ये मकर द्वार था। कहा यह जा रहा था कि कई सारे एमपीज ने, कई सारे नेताओं ने, चाहे वो ruling party Bharatiya Janata party के हों या फिर विपक्ष के हों, उन्होंने कंप्लेन करी है कि पत्रकार जो हैं वो जो बैरिकेड आपको यहाँ नजर आ रहा है उस बैरिकेड को उलांग देते हैं, सीढ़ियों के पास पहुंच जाते हैं और बहुत एक क्योटिक सी सिचुएशन हो जाती है। अब शाम हो चली है और मैं आपको बता दूं कि स्पीकर Om Birla के साथ, स्पीकर Om Birla ने खुद ही पत्रकारों को बुलाया और उन्होंने पत्रकारों से पूछा कि आपकी दिक्कतें क्या हैं। जब दिक्कतें स्पीकर Om Birla को बताई गई तो उन्होंने आश्वासन दिया है कि ये जितनी भी दिक्कतें हैं इन सबको सॉर्ट किया जाएगा। एक आश्वासन पत्रकारों से भी लिया गया है कि जो बैरिकेड आपको नजर आ रहे हैं, जो आपका डेजिग्नेटेड स्पॉट है, आप उसी स्पॉट पर रहिए। और विपक्ष ने भी इस बात को उठाने, जब उठाया था तो यही कहा था कि आप पत्रकारों को डेजिग्नेटेड एक जगह दीजिए, उनको कहीं पर भी बंद मत करिए।
तो ये पूरा मुद्दा था जिस पर विवाद हो रहा है, जिस पर सवाल पूछे जा रहे हैं, जिस पर हर तरफ चर्चा हो रही है।
जो दोनों ही पक्ष है, विपक्ष के क्या तर्क थे और सत्ता पक्ष ने क्या कहते हुए ये आदेश दिया था, ये फैसला दिया था, ये मेरे साथी अभिनव ने आपको बताया। आप इस मसले पर क्या राय रखते हैं, आप क्या सोचते हैं, आप अपनी राय हमें कमेंट में बताइएगा। बाकी अभिनव, ये भी जाते जाते ऐड कर दिया जाए कि Parliament में भी जो रिपोर्टर्स या जो पत्रकार मौजूद होते हैं उनके लिए भी बाकायदा पास बनता है। ऐसा नहीं है कि आ, कोई पब्लिक प्लेस है, जैसे हम में से भी कई पत्रकार या जो फ्रेशर्स है वो कहीं पे भी जाकर रिपोर्ट कर सकते हैं, लेकिन Parliament जैसी जगह या तमाम मिनिस्ट्रीज, हाँ,
और अब बहुत मुश्किल कर दिया। पहले तो पीआईबी कार्ड होल्डर जो होते थे वो जा सकते थे, अब उसके लिए अलग से पास बनता है। फिर एक नॉन एक मोबाइल वाला पास बनता है कि आप मोबाइल लेके जा सकते हैं। जैसे आम दर्शक के तौर पे कोई जाएगा तो वो मोबाइल नहीं ले के जा सकता Parliament के अंदर, नहीं तो गैलरी से कोई भी वीडियो बनाने लग जाएगा, कुछ भी करने लग जाएगा। खैर कई बार कुछ लोग ले भी गए होंगे तभी उस तरीके के वीडियो आए हैं, लेकिन आमतौर पर अलाउ नहीं है। तो पत्रकारों को भी अब पास बनवाना पड़ता है।
तो जो लोग Parliament कवर करते हैं उसके लिए भी, उन पत्रकारों के लिए भी अलग नियम कायदे कानून है। तो जो सवाल विपक्ष पूछ रहा है, तमाम लोग पूछ रहे हैं, उसका जवाब कब आता है, क्या फैसला आता है, ये देखने वाली बात होगी।
नहीं, अब अलाउ कर दिया गया है।
हाँ,
शाम को जब मुलाकात हुई तो उसके अब अब जो है उस फैसले को वापस ले लिया गया है कि नहीं, अब बैरिकेड के आगे तक आप लोग जहाँ तक पहले आते थे वहाँ तक आ सकते हैं।
नहीं नहीं,
ये चीज़ Om Birla की तरफ से कर दी गई है। लेकिन हमारा सवाल ये कि ये आदेश ही क्यों लाया कि आप रोक दे रहे हो?
हाँ, कोविड के पहले जैसे बाकी चैनल्स को अलाउ था वो।
हाँ, जैसे Media के माइक अलाउड था, माइक तो अलाउड होना चाहिए एटलीस्ट।
इस मसले पर आप जो भी राय रखते हैं हमें कमेंट में बताइएगा। कैमरे के पीछे मेरे साथी Asad थे, मैं सोनल हूँ। देश और दुनिया की तमाम खबरों के लिए Lallantop देखते रहिए। शुक्रिया।